मेरा नाम सुवेंदरवत्स है हर्याना से हुँ में वहाँ पे टाउन है जीन नाम से पिसले आठ साल से वहाँ पे मेरा अपना एक बेनस है केबल नेटवर्क है पूरे टाउन में और साथ में दोस्तों मैं स्टुडेंट हूँ अभी पंजाव इंवर्श्टी चंदिगर से पी और पिसले चार साल से आर्सम बेनस का भी स्टुडेंट हूँ इसको भी सीख रहा हूँ बहुत लग्की हूँ मैं और बहुत लग्की हैं आप सब लोग क्योंकि हम सब की जो कोमन अप्लाइन है वो एक ऐसे महान वेक्ति हैं जिनोंने आर्सम बेनस में कितियास रचा है जिन कित खरीद के एक करोड रुपया कमाया जा सकता है आर्सम बेनस के पहले करोड पती कोठाई साथ हम बहुत लग्की है कोठाई साथ की गैडलाइन हमें मिलती है और उपर में स्री केसी चावड़ा साथ जिन का बहुत बड़ा विजन है इस वेनस को लेके स्री बीशी हम पूरा कर रहे हैं मेरे ऐसा मानना है कि मेरी जो एंशीतृत से आप की लेंस हम सब्सक्राइब की सब्सक्राइब से आइस सब्सक्राइब हैं वो जो हमें एक काम वेक्ति से खास वेक्ति बनाने के लिए जिनका संकल्ब है आज से चार साल पहले ये बिजनस मेरे लिए अजनवी था पहली बार मैंने नाम सुनाए दिया था आर सी एम और आज आलम ये है सुबह जो बूटते हैं मुबाइल पहली फोन को लटैंड करते हैं उसमें होता है गोड आर सी हम और दिन में पता नहीं कितने बात गोड आर सी हम होता है और रात में भी सोते टाइम फोन की जो लास्ट काल होती है या सुरी मतीजी जो बोलते हैं वो भी यह कीचीज बहुता है गोडार से हैं इतना रम गया यह अंदर में मात्र चार साल का टाइम प्रेट हो है फ्रेंड्स चार साल पहले जब मैंने मार्केटिंग प्लान देखा मेरे दिमाग में भी कई सारे कन्फूजन्स थे इसको लेके जिस वक्ति ने मुझे मार्केटिंग प्लान दिखा था मैंने उनसे प्रेशन किया था कि मेरा अपना एक बेनस है उस बेनस में मेरी लाखों रुपे की इन्वेस्मेंट है लाखों रुपे की इन्वेस्मेंट के बावजू जब income और profit की बात करते हैं तो वो बहुत limited है, हजारों में आता है और जब competition होते हैं तो आता नहीं है, घर से देना पड़ता है और आप यहां पे बता रहे हैं कि कपड़े के किट खरी दें आपके घर में लाख रुपए महीना की income आ सकती है मैंने उनसे कहा कि मेरा बिजनस को लेके जो तजर्वा है, जो education बिजनस की आज तक मुझे मिली है वो education यह कहती है अगर आपने एक लाख रुपए महीना कमाना है एक ही तरीका है, आपके पास में एक क्रोड रुपए होना चाहिए अगर एक क्रोड रुपए है उस एक करोड रुपए का कोई भी काम करके सायद आपको एक लाख रुपए महीना की इंकमा जाए लेकिन कपड़ा पहनने से एक लाख रुपए महीना की इंकमाएगी यह कैसे possible है इस प्रकार के तरह तरह के प्रशन जो पहली बार मैंने marketing प्लान देखा मेरे माइंड से पैदा हुए मैं बहुत सिरियस नहीं था उसके बावजूद भी मैंने सुइनस को जोहन किया पता है क्यों इसलिए क्योंकि मैं एक अच्छे दोस्त को माराज नहीं करना चाहता था मेरे को लगा अगर ये किट नहीं खरीदा तो ये दोस्त कम से कम एक महीने लग तक बात नहीं करेगा मेरे से कि मैं उसकी नेचर को जानता था मैंने किसी वेक्ती को अबलाइज करने के लिए 1260 रुपे दिए एक फोरम पे साइन कर दिए किट ले ली किट लेके भी मैं घर पे नहीं गया मेरा अपना जो केबल नेटवर्क का बेनस है उसके ओफिस में जाकर उसको रख दिया क्योंकि साधी सुधा लोगों के साथ में एक दिक्कत होती है जब कुछ भी सामान लेके जाते हैं तो उसके बहुत बड़ी चान भी नहीं होती है तैकिकात होती है कितने का लाए कहां से लाए क्यों लाए सो मैं किसी पंगे में ने पढ़ना चाहता था मैंने सोचा किसी मोके बे ले जाएंगे सो बहुत सिरियस नहीं था इसलिए मैंने काम नहीं किया स्वेनस को लेके इवन मैंने ये भी नहीं देखा कि कि इसमें कितने कपड़े हैं, पैंड शोट क्या हैं क्या नहीं, तीन महीने तक काम किया तो केवल मात रेक किया, जब भी मेरी अप्लाइन का फोन मेरे पास में आता था, मैं हर बार कोई नहा बहाना उसको बना के बता देता था, कभी मैं उनको कहता, वो कहते कि इस महीने आप अच्छा काम करो मैं आता हूँ आप मिटिंग रखवा हैं मैं उनको कहता है इस महीने मिटिंग नहीं रखेंगे क्योंकि इस महीने इंडिया और पाकिस्तान की क्रिकेट की सिरंखला चले हुई है और बहुत सारे लोगों के गरों में अच्छा कैसे हुआ क्या हुआ क्यों हुआ और छुटी मिल जाते हैं इस टाइम के लिए तो तीन महीने तक एक कारवाई चलती रही लेकिन तीन महीने के बाद इस वेनस को लेके जो टरनिंग पॉइंट आया मेरी जिंदगी का जो सबसे बड़ा प्रिवतन कारी समय था इस प्रकार के एक मेटिंग में आने का मुझे मुझे मौका पराप्त हुआ वो भी आना नहीं चाहता था जैसे तैसे आ गया और आज सुकर गुजार हूँ सूपर वाले का उस वालात उन प्रिस्तितियों का जो प्रिस्तितिया मुझे मैं चाहते हुए भी इस प्रकार के शानलार लोगों के बीच में बैठा दिया और बैठाने के बाद ये बेनस में सुनी आ गया ये जो क्लैपिंग बार बार बज़वाई जा रही है ये इसलिए बजवाई जा रही है तागि आपकी थोड़ी सी स्तिति ठीक हो जाए हमारा जो दिमाग होता है न जैसे भूमी होती है उसमें अच्छी फसल पैदा करने के लिए उसको साथ किया जाता है उसमें जो गल्चीजें पैदा हो जाती है उनको निकालना पड़ता है उसचीजें बजाओ भूमी में उपजाओ फसल पैदा होती है तो ये जो तालिया है जो पहले कि डिक्तिविटी हमारे यहां पे फीर है उस डिक्तिविटी को वास्थ करने के लिए बार बार बजाए जाती है जितनी ज़्यादा बदा होगे उतनी ज़्यादा अच्छे समझ वाएगी तालियों का क्या महतो है ये खेमंद सर्मा जी ने आपको बताया लेकिन तालियों का सबसे बड़ा महतो है प्रसले हफते मुझे समझ वाएगा जब मैं जैपूर में एक बहुत बड़ा औरोटोरियम है वहाँ पर बेरला औरोटोरियम उसके बाहर एक फंक्चन लेके निकला बहुत एकसेटिंग समिनार थी वो लगवग दो हजार लोग थे वहाँ पर और जैसे हम लोग बाहर निकले दो डिस्यूटर दो वेक्ति मैं कहूंगा आपस में जगड रहे थे आपस में जोर जोर से बाते कर रहे थे मैं उनके पास में गया मैंने उनसे पूछा कि भई आप लोग मिटिंग में थे मिटिंग में तो अच्छा बोलना सिखा जाता है प्यार करना सिखा जाता है तुम जगड क्यों रहे हैं आपस में उन में से एक वेक्ती ने कहा कि ये जो सज्जन मेरे पास में है ये मेरे बहुत नजदी की दोस्त है मैं पिसले तीन महीने से इनको आर्सम बेनस के बारे में बता रहा था बड़ी मुस्किल से इनको मैं फंक्शन में लेके आया बाहर जो टिकट लगी वो भी मैंने अपनी पोकेट से इनको लेके दी और अब बिटिंग से बाहर आने के बाद ये कह रहे हैं कि मैं आर्सम बेनस जोईन करूँगा मैंने का ये तो अच्छी बात है प्रेशान क्यों हो रहा तूँ उसने कहा मैं प्रेशान इसलिए हो रहा हूँ ये कह रहा है कि मैं आर्सम जोईन तो करूँगा लेकिन तुम्हारे साथ नहीं करूँगा फिर मुझे भी लगा कि यार मामला गंबीर है मैंने उनसे पूछा कि क्या इस वेक्ति ने आपको मिटिंग में बुलाया बुले साथ बुलाया इसने आपकी टिकल ली बुले साथ ली फिर मैंने कहा यार तुम इसके साथ जोईन क्यों नहीं हो रहे उसने कहा कि मैं इसके साथ मैं मिटिंग में बैठा था मिटिंग में हर वेक्ती तालियां बजा रहा था इससे मिटिंग में तालिय नहीं बज़ रही थी ये मेरे को रोयल्टी पे कैसे लेके जा सकता आपके सामने ये प्रोग्लम ना जाए बाहर जाके कोई डिस्टिबूटर इसलिए आपके साथ में जोइन करने से मना करते कि तुम से ताली नहीं बजती, मैं तेरे साथ नहीं जोएन करूँगा, याद रखना है इस चीज़ को, बड़ी प्रोलम हो जाएगी फिर अपलाइन से समझोता करूआ होगी सब, क्यों कि हर वेक्ति जुड़ने से पहले ये देखता है कि ये वेक्ति खुश रहता है ये उत्साही रहता है या नहीं रहता, दो बच्चे हैं, एक रो रहा है, एक हंस रहा है, आप किसके साथ में खेलना पसंद करेंगे, हंसने वाले के, आपके चेरे पर हंसे अच्छे बाव हैं, आप तालिया बजा रहे हैं, तो निश्चित रूप से बहुत सारे लोग आप के साथ में जोएन करने के लिए तया रहेंगे, और तालिया इसलिए वजाएं, कोई वैक आपकी उत्साह को देखके बार जागे वैसे प्रोस्वेक्ट मिल जाएगा आपका कोई, किया हैसे, इसके साथ जोएन करों, तो तालिया बजाना गाटे का सूदा नहीं है, मैं आप को कह रहा था कि मैं बहुत सिरियस नहीं था इस VINERS को लेके तीन महीने तक मैंने कोई काम नहीं किया बाने बनाएं खूब सारे तीन महीने के बाद ऐसे फंक्शन मैने के बाद मैं पहली बार मुझे लगा कि इस VINERS से जाने के पास में बहुत अच्ही एजूकेशन नहीं है पहले की भी पहले बहुत उसके भी आहई जब वरहerson को कर उसकता है निश्टित रूप से एससे तेज़ी से करके इससे पहले युज़ सकता हूं यह चाहिए और उसके बाद फ्रेंड्स मैंने स्टार्ट किया इसको मन बनाया जब निकला होल से बाहर की एस मैं इसको करूंगा मन बना कोई भी नया काम इतना आसान नहीं होता यह बहुत साथ लोग कहते हैं कि साथ मेरे पास आलेडी बहुत अच्छा अनुवा हो है नेट्रोक मार्केट का मुझे नहीं पता था है मल्टी लावल मार्केटिंग में तो इसी प्रशन पर इटक गया था कि कपड़े की किट खरीने से लाखों रुबे कैसे आ जाएंगे यान इस परकार की सोच थी मुझे जानकारी नहीं थी इस परकार के बड़ेंस को लेके सो मेरे सामने और थोड़े जादा बड़े चैलिंजिस थे मुझे जानकारी नहीं थी ये कारण था दूसरा कारण था उस टेम आजसे मुझे के पास में बहुत साब परड़ेंस नहीं थे तीसरा कारण था हमारे आस पास में कोई वेक्ति ऐसा एक्जांपल नहीं था जिसको नहीं थे, बहुत बड़ा अभावत है इस फरकार का, तो थोड़े मुस्किल रहे, थोड़े चलंजिस रहे, आर्सम बेरा सुजयन करने के पांच महीने बाद मेरी पहले इंकम आई थी, पंदरा सो साथ रुबे गी, पांच महीने के बाद, और अब तो स्थीति ये है किसी का अगर दो महीने चेक नहीं आता हूं, इससे महीने कम हाँ हिगर भी कहता है, यह भी या बहुत सारी कंपनिया दुस्री मैं करोंगा, अर्सी मैं तो आता है किसनी, लेकिन फरक इस बाद से नहीं पढ़ता, कि पांच महीने के बाद मुझे 1560 रुबे का चेक आया, इस बाद स से मेरा पिसले महिने का चेक छे लाग पचास जार पंत्सो साथ रुपे गाता है थैंक यू थैंक यू अरी मच पिसले चाहर साल में बहुत कुछ दिया फ्रैंड जस्ट बेरनस ने एक मिडल क्रास फैमली की बैकराउंड से आया हूं मेरे फादर टीचर थे अभी रिटेर हुए है दो साल पहले घर में तीन बैने दो भाई मिडल क्रास फैमली के जो चैलिंजिस होते हैं उस सारे के सारे फेस किये जिस सिटी से मैं बिलोंग करता हूं उसकी दो लाग की पापुलेशन है आज से चार साल पहले उस दो लाग की भीड़ का इंखिस्ता था मैं भी लेकिन इस बैनस की पावर है कि आज उस दो लाग पापुलेशन के सहर में अगर कभी चर्चा होती है इस चीज की कि हमारे सहर की सबसे शांदार सबसे खूबसूर्थ सबसे लगजरी सबसे महंगी गाड़ी किस वेक्ति के पास में है तो नाम आता है कि वो कार सिंबरनस के डिस्रिब्यूटर है सुरेंदर वर्टसुन का ना मेरी इंकम टेक्स रिटरं की फाइल को देखके ऑफिसर्स रकरा जाते हैं वो देखते हैं चार साल पहले तो इस नाम की कोई फरम नहीं था वेक्ति नहीं था ये कौन वेक्ति कहां से क्या गया और वो मेरे वकील से पूछते हैं कि वह यह करते क्या हैं और वो मेरे से वकील साब कहते हैं मैंने उनको कुछ पढ़ाया हुआ है कि वो भी डिस्ट्रिबूटर है उनको मैंने बोला हुआ है कि जो बंदा तुम लेकर हो तुम्हारी डाउन लाइन में जाएगा वो कहते हैं कि साहब वो बहुत बड़े बिजनस मैं है उनका हिंदुस्तान के 29 स्टेट में बिजनस है बहुत कम टाइम रहते हैं जिन में मैं प्रियास करके आपको एक गंटाउन से मिलवा सकता हूँ पूछ लेना क्या करते है बड़े बड़े जो इटियोज हैं वो मिलते हैं टाइम लेते हैं और उन एक गंटे में मैं उनको बताता हूँ कि यह आरसम बिजनस है यह फैशन सुटिंग फैवे लिम्टेड है यहाँ पे आप 15 सो रुपे के किट खरीदेंगे दो लोगों को जोड़ेंगे उनके साथ में काम करेंगे और आप टेक्निकल बोनस पर पहुंश सकते हैं फिर वो जोईन करते हैं और काम करते हैं जिस बैंक में मेरा अकाउंट है सारे के सारे इंप्लाइज हेमन सर्मा जी तो समझदार है पहले जोईन होगे बैंक वाले हैं सारे के सारे जुएन यूटियाई में मैंने पीछे को आकाउंट खुलवाना था पानी पत मैं जर्नली जोग फॉर्मल्टिस थी बहुत जल्दी मैं था मैं आकाउंट खुलवाके आ गया उसके बाद नेक्स टाइम जब मैं गया एक वक्ती को मैं जानता था जैसे ही मेरा इंटर हुआ वहाँ पे सारा का सारा स्टाफ मनेजर, डिप्टी मनेजर सारे के सारे कठ्थे हो गए और उनका भी पुर्षन्धागी साभ आप करते क्या हूं मैंने उनको बताया कि बैट्ट मैं बताता हूं और मैंना उनको बताया और एक दिन में सारा का सारा स्टाफ जाएन हो गया एक गंटे में ये सारी बाते मैं आपसे इसलिए सेर करना चाहता हूँ इसलिए कर रहा हूँ आपके सामने चैलेंजिस आपके सामने मुसीवतें आपके सामने जो भी है वो तव तक है जब तक आपको सफलता नहीं मिलती जिस दिन आप सफल हो जाएंगे टेक्निकल बोनस पर पहुंच जाएंगे आप आगे आगे होंगे और लोग आपके पीचे पीचे होंगे कि सर मैं भी जोन करना चाहता हूँ मेरे को भी जोन करवादो सो बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स बहुत कुछ बदल गया इस बेनस की वज़े से कि वार सोचते हैं चार साल पहले देखते हैं तो बड़ा जीव लगता है क्या थे चार साल पहले जब बेनस की सुरुआत की एक स्कूटर था बजाचे तक वो भी पुराना सा है क्या किसी के पास में बजाचे तक सबके घर में अगर सबके घर में बजाचे तक है तो ठारा लाग की गाड़ी बीआ सकती है सो बहुत कुछ हो गया उस चेतक की वज़े से रखा आए घर पे दो गाड़ियां बदली हैं वो भी सेफ हैं ताकि लोग देखेंगे बाद में कि पहली गाड़ी ये थी मारूती 800 जिसको धक्के मार के चलाया जाता था फिर ये दुसरे वाले ली फिर तीसरे वाले ली सो बहुत कुछ मिल रहा है ये चीजे मैं आप से असलिए मैं आप से सेर कर रहा हूँ कि इस वेनस में बहुत बड़ी पावर है अगर आप एक गंभीरता से डिसीजन लेके आज आज आप यहा से जाते हैं ये सारी की सारी चीजेँे इस वेनस के माझ्यम से आपको मिल सकती है S.O.N.S. की सबसे बड़ी विशेस्ता हमारी Great Appline BC चावडा साभ अक्सर सेर करते हैं कि अगर आप भारत का रास्टपती बनना चाहेंगे तो बनना बहुत मुस्किल है क्यों मुस्किल है क्योंकि रास्टपती के लिए एक पोस्ट है और A.B.J. कलाम अब तक के सबसे अच्छे रास्टपती सावित हो रहे है यस बड़ा मुस्किल है पहुंचना परगान मंद्री बनना चाहेंगे मनमोन सिंग बैठे हैं वहाँ पे पंजाब का CM बनना चाहेंगे बन जाएंगे असान है क्या नहीं है आप अपने पठान कोट का कमिशनर या S.P. बनना चाहेंगे साइद वो भी बनना मुस्किल है क्योंकि एक बोस्ट है और आने वाले संखों आने वाले लोगों की लैन लगी हुए यस लेकिन अगर आप R.C.M. बैनस का आपको भी ये मिल सकता है सब कुछ अगर आपने पोजिटिव एटिटूड के साथ ये वेनस किया सकारात्मक सोच के साथ आपने किया पैसा कमाना चाहते हैं सब बड़ा जीव सा प्रशन है पूछ लेता हूँ फिर भी आथ खड़ा करें जो चाहते हैं सब ही चाहते हैं ठैंक यू एक बार तालियां मज़ा है आपके लिए आपकी बहुत अच्छी चाहत है पैसा कमाने के लिए हम दो कम करते हैं जेपाल गिट्टी की मैंने एक बुक पड़ी रावट कियो साकी को मैंने पढ़ा बरनस स्कूल में वो एक चीज़ लिखते हैं पैसा कमाने के लिए हमारे पास में दो साधन है एक साधन है कि हम जोब करते हैं कितने लोग करते हैं मेरे सीधा हैंड्स बहुत सारे करते हैं ठैंक यू पैसा मिलता है जोब से मिलता है नहीं मिलता है येस मिलता है लेकिन जेपाल गेटी एक चीज़ और लिखते है कि पैसा कमाने के दो साधन है जोब और बेनस लेकिन अमीर बनने का केवल मातर एक साधन है वो साधन है बेनस जोब से आप अमीर नहीं बन सकते कम से कम ये तो गैरेंटी है येस और टेटिसनल बेनस से भी नहीं बिल सकते जिस परकार के बेनस एक वीडल कास फैमली का वेक्ति करता है उससे भी आपको बहुत साधा पैसा नहीं मिलता जोब और बेनस में क्या होता है ये चीज़ें मैं सोचता हूँ कि अगर बच्पन में मुझे पढ़ा दी जाती तो साध में और कुछ होता लेकिन साध सही समय पे पढ़ाई गई है इसलिए मैं कुछ हूँ यहाँ पे हमारी जिंदगी में कौन घटना कब क्या घटती है उसके पीछे उपर वाले की बहुत बड़ी फ्लैनिंग होती है एक बार एक देखती था उसको काम की तलास थी उसने नियूस्वेपर में एक पढ़ी है कारिटाइजमेंट पढ़ी कि किसी जगह पे एक टोइलेट एटेंडेंट की पोस्ट वेकेंट थी को वहाँ पे गया जो वहाँ पे इंट्रिव लेने वाले थे उन्होंने उसका इंट्रिव लिया और इंट्रिव लेने के बाद में उन्होंने उसके सामने एक फोर्म रख दिया और उसको वरने के बाद बोले कि आप इस पर सिगनेचर करेंगे तो आपको ये टोइलेट अटेंडेंट की पोस्ट मिल जाएगी उस वेक्टी ने कहा कि मुझे सिगनेचर करने नहीं आते हम आपको ये नोकरी नहीं दे सकते वो वहाँ से आया रस्ते में उसने देखा कहीं फलों की दुकान थी उस पर वो नो गया उसके यहां से खरीदे वे फल बाहर जाने लगे और बहुत बड़ा आदमी बनने के बाद में एक दिन किसी बैंक के साथ में उसकी बहुत बड़ी डील होने वाली थी वो वहाँ पे गया उस बैंक में और उस डील करने के बाद में उस बैंक का जो सिगनेचर कर दें उ तो तुम कहा होते उसने कहा कि मुझे पता है कि मैं टोइलेट एटेंडन होता है। कहने का भाव यह है कि जब चीज जब भी हमें जो मिलती है वो सही टाइम पर मिलती है। उपर वाले की प्लैनिंग बहुत अशी होती है। आपको अगर यह कुछ लोगों लगता है कि आप पांस साल पहले अगर हम बजनस में जुड जाए तो पता नहीं क्या करते है। मेरा समाना कुछ नहीं कर पाथ। क्योंकि पांस साल पहले बहुत साथ लोग जुड़े थे वो नहीं कर पाए। उपर वाले की प्लैनिंग थी कि पांस साल के बाद आजसम बजनस पठान कोट में आएगा एक मिटिंग में आप आएंगे आप प्लान देखेंगे और चै महीने के बाद आप इसी प्रकार के शानदार होटल में किसी स्टेज से कहेंगे कि 6 महीने पहले 4 अक्टूबर 2005 को होटल विनस में मैंने एक फंक्शन देखा था मैंने डिस्जन लिया कि मैं इस विनस को करूँगा और उसका रिजल्ट है कि मा आज आजसम विनस में रोयल्टी के मुकाम पे हैं इसकी प्लैनिंग थी और सैथ उसी की प्लैनिंग थी कि ये चीजे मेरी बाद में सोज़ मैं जोब और विनस में क्या होता है फैंड जोब अगर एक वक्ती 20 साल की एज में स्टार्ट करता है तो वो एक दो दिनिया दो साल के लिए नहीं करता एक सर्वे है कि 45 साल तक एक वक्ती काम करता है 20 साल की एज से गरो स्टार्ट करता है जब वो 65 साल की एज में पहुंसता है वो काम करने लाइक नहीं रहता इसलिए वो छोड़ देता है और उसके बाद घर में भी उसकी स्थिती कुछ अजीर सी हो जाती है एक जोब वाले की उड़मना नेखिए जब तक वो जोब में होता है उसका हमेशा पहले नमबर लगता है अगर घर में बहुत लोग हैं और एक बात रूम है सबसे पहले जोब वाले को नमबर बढ़ेगा क्योंकि घर वाले कहेंगे लेट हो जाएंगे पहले इसको नाने दो ब्रेक फास सबसे पहले मिलेगा उसको और जैसे ही ये 65 साल की एज में पहुंसता है सबसे पीछे करना ही क्या है खाना और नाना दोई तो काम है करते रहना है बच्चोंने स्कूल में जाना है उसने ये करना है ये करना है सो इस परकार की स्थीती होती है 45 साल तक काम करने के बावजुद और जोब में जो सिचुएशन है मैंने एक बुक में पढ़ा उसमें रैटर लिख रहे थे जिनका जोब का बहुत अच्छा अनुभा हुथा जोब वाले जरा ध्यान से सुने मेरा भी एक्सपिरियंस है एक साल का और जिस रैटर ने ये लिखा है उनका जोब का बहुत बढ़ा अनुभा है वो रैटर लिखते हैं जोब जो लोग करते हैं वो विस्व के किसी भी कोने में है वो इंडिया में है या अमेरिका में है वो मंडे को वहाँ पे जाते हैं जहां पे वो जाना नहीं चाते हैं उन लोगों के साथ होपिस में बैठके चाहे पीते हैं जिन के साथ में मी पीणा नहीं चाहते हैं और उस boss को स्लाम करते हैं जिसके साथ हो अच्छे रंग से बात भी नहीं करना चाहते हैं यस or no? यस फिर भी क्यों करते हैं? मजबूरी है यस अगर नहीं जाएंगे तो घर में चुला नहीं जलेगा बच्चों की फीस कहां से आएगी पेरेंट्स का इलाज कहां से करवाएंगे करना पड़ता है वही टेबल, वही फाइल वही वोस, जिंदगी वार एक नीरस से जिंदगी करनी पड़ती है और उसके बावजूद भी पैसा नहीं मिलता उसके बाद अगर हम बेरेंट्स में आएं जोब में और बेरेंट्स में दोनों में एक कॉमन चीज है जोब वाला भी 45 साल काम करता है और बेरेंट्स में की तो बड़ी जीव सीटी होती है मैंने दोनों चीज़ें देखी है मैंने जोग किया एक साल एक प्राइविट स्कूल में और बिजनस में हूँ मैं पिसले आठ साल से एक बिजनस में अगर उसका एक अच्छा सांदार सोरूम है वो अगर 20 साल की एज में अपने सोरूम पर जाना सुरू करता है उसका जो पहला दिन होता है वो जाता है अपनी दुकान के अपने सोरूम केस्टर को उपर उठाता है और दिन पर वहाँ बैठके गरागों का इंतिजार करता है अपनी सोब में वो बहुत अच्छी चीज़ें लिखवा लेता है कि गराग मेरे लिए बगवान है गराग की संतुस्री ही मेरा देए है येस लेकिन अंदर से वो ये सोचता है कि ये जो आया है ना इसकी जेब में जितने पैसे हैं सारे के सारे निकल वा लोगा येस वो कहते हैं कि मूँ देखके टीका लगाते है कार में आया तो ज़्यादा मांग लूँगा सेक्ल पे आया तो सोचूँगा कि ज़्यादे इसके पास नहीं होंगे कम ले लूँगा येस दिन पर वो ये ही काम करता है और रात में क्या करता है जो स्टर उपर उठाया था उसको नीचे कर देता है और जाके घर पे सो जाता है ठीक दूसरे दिन क्या करता है वो वही करता है डेलोजी गोमने के लिए तो नहीं जाता है नहीं जाता दो साल बाद क्या करता है स्टर उपर नीचे दस साल बाद, बीस साल बाद पैंतालिस साल तक उसका एक ही काम है सुबह आना स्टर उपर करना रात को नीचे स्टर उपर स्टर नीचे स्टर उपर स्टर नीचे और ये भूल जाता है वो कि उपर वाले ने तुझे पैदा क्यों किया है उसकी सोज में सह दिया आता है कि उपर वाले ने एक ही काम सोचा है कि बेटा जाओ 20 साल के एज में तु ज्ञें काम दूंगा और एक ही काम है जिंदगी बार विस्टर उपर करते रेना नीचे करते रेना उपर करते रेना नीचे करते रेना और वो बिजनिसमेन बेशारा सोच में नी पाता कि ो क्या कर रहा है फुरसत ही कहा है सोचने की आप किसी को बुलाईए ना सिंबरनस की मिटिंग में टाइम नहीं है जाब फुरसत नहीं है चार हजार पर महीना कमाने की फुरसत है जहां से चार लाख मिल जाता है वो बात सोचने की फुरसत नहीं है क्योंकि हमने अपने आपको सीमाओं में बांध लिया है जो माव और जो स्थीतिया हमें है बस वो बड़ी है उससे निकलना नहीं चाहते और ने के बन मात तर निकलना नहीं चाहते हमें नहीं लगता कि हम इससे ज़्यादा कुछ कर सकते हैं जिन्दगी में सो यह स्थीतिया फ्रेंड्स एक बनस्मेन की एक बनस्मेन पैंटालिस साल तक काम करने के बावजूद अगर उसको पैसा मिल भी जाता है उसने बीस लाग की कटा कर लिया वो उस पैसे का क्या करता है अपने बच्चों को छोड़ देता है और बीस साल की एज में जब उसका बच्चा होता है उसको वो काम सुरुआ देता है और उसका बच्चा क्या क्या करता है वो भी स्टर ऊपर सर नीचे स्टर ऊपर सर नीचे और वो इस 20 लाग को 50 लाग कर देता है और वो क्या करता है वो अपने 20 साल के बेटे को दे जाता है कि बेटा अपड़ी मैनत से कमाया इसको खोना मत और वो भी अपने बात को पूरा करता है वो भी स्टर उपर स्टर नीचे वो उसको पजास लाग को दो क्रोट कर देता है येस ऐसा ही होता है येस एक 65 साल की एज़ वाले वेक्ति को अगर आप कहें कि आपने बहुत कमाया 20 लाग रुपए कमाया चलिए आप कुछ पैसा ले अब इस पैसे का इंजोय करें क्या 65 साल की एज़ में इंजोय करने के लिए कोई वेक्ति मना लिया डलोजी जाएगा तो या तो अमरिस्टर जाएगा या हरीदवार जाएगा राम का नाम ले लें बस ये बहुत बड़ी चीज़ है बस उसके पास जाना है वो चीं के ना सोच बड़ी जाती है उसेज में जाने के बाद में सो فएन्ज इस परकार की स्थीति है और राबट क्योंसा की कहते है कि ये जोव और ब्रेनस का जू सिस्टम है ये एक चूआ दोड है क्या है? चूआ दोड वो कहते हैं कि जोव और बेनस वाला जो ये चक्कर है जोव एक टी एक बार इस चक्कर में फसता है वो जिन्दगी वर फसा रहता है जिस परकार से एक बिल्ली चुए के पीछे लगी रहती है किसी परकार से एक जोव वाला और बेनस वाला पैसे के पीछे लगा रहता है पैसा मिल जाए पैसा मिल जाए पैसा मिल जाए और जिंदगी और उसको पैसा नहीं मिलता यह स्थिती है हमारी लेकिन उपर वाले का हम बहुत ठेंक्स करते हैं उसने ऐसे कुछ प्लैनिंग की उसने एक ऐसे महान विक्ती के माइन में एक कॉंसेप्ट डाला और एक ऐसा कॉंसेप्ट जिस कॉंसेप्ट के जरिए हम इस चुहा दोर से बाहर निकल जाएं और ऐसे निकल जाएं पैसे को अपना गुलाम बना लें जितना आप चाहते हैं उससे कہी ज़्याद आएग उससे कम नहीं आ सकता जानते हैं उस उससर का नाम क्या है क्या नाम है क्या नाम है क्या नाम है Aars- Cem एग्जेक्टली Aars- Cem यह कौंसेप्ट जो आफसे 5 साल पहले स्टार्ट कुआ और इस वेटनस की पार देखिए एज में अगर स्टार्ट करता है उसको 45 साल काम करने की जरूरत नहीं है इस बेनस में उसको केवल मातर 5 साल लगाने हैं कितने साल 5 साल एक वेक्टी अगर 20 साल की एज में इसको स्टार्ट करता है पास साल काम करके वो 25 साल की एज में रिटेर हो जाता है यहां तो रिटेर तब होते हैं जो काम करने लाइक नहीं रहते हैं और यहां पर रिटेर वो तब होता है जो जिन्दगी में असली आनन्द लेता है उसके उसके पास में टेंसर नहीं होती पैसे की और सबसे बड़ी चीज उसके पास में समय की चिंता नहीं होती जहां मर जी जाए बहुत सारे स्टुडेंट हैं हमारे बीच में कुछ ऐसे भी हैं जिनों ने अभी तक साधी नहीं करवाई हैं लक्की लोग हाथ कड़ा करेंग तो सारे हैं आपको तालीय मुझे एंगवार एक बहुत रची बाद बतारा हम आपके लिए